गैंगरेप में एक आरोपी को आजीवन कारावास और दूसरे को 20 वर्ष कैद की सजा सुनाई गई है। इसके साथ ही तीन लाख पैंसठ हजार रुपए का जुर्माना भी लगाया गया है। परिजनों से नाराज होकर घर से निकली किशोरी से सिकंदरा क्षेत्र में दो युवकों ने दुष्कर्म किया था।
शाहगंज क्षेत्र में रहने वाली किशोरी से गैंगरेप के मामले में एक आरोपी को आजीवन कारावास और दूसरे को 20 वर्ष कैद की सजा सुनाई गई है। इसके साथ ही कोर्ट ने तीन लाख पैंसठ हजार रुपए का जुर्माना भी लगाया है। पिता ने शाहगंज थाने में तहरीर देकर आरोप लगाया कि उसकी 14 साल की पुत्री घर से नाराज होकर सिकंदरा चली गई थी। उसी समय मिले दो लड़कों ने लड़की के साथ छेड़छाड़ की और अपना मोबाइल नंबर दे दिया था। पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर युवकों की तलाश की। विवेचना के दौरान लड़की से शिनाख्त कराने पर राम शर्मा और अरविंद पिप्पल का नाम प्रकाश में आया। पुलिस ने दोनों को जेल भेज दिया था। जेल से मिली जांच रिपोर्ट में आरोपी रविंद्र पिप्पल HIV पॉजिटिव मिला। लड़की की जांच कराई गई तो वो भी HIV पॉजिटिव संक्रमित पाई गई। पुलिस ने आरोपियों के विरुद्ध गैंगरेप, छेड़छाड़, धमकी, पॉक्सो एक्ट, एससी एसटी एक्ट के तहत कोर्ट में आरोप पत्र दाखिल कर दिया। इस मामले में विशेष अभियोजन अधिकारी माधव शर्मा ने वादी, पीड़िता समेत 10 गवाह कोर्ट में पेश किए। उधर कोर्ट ने आदेश दिए कि पीड़िता को राज्य सरकार से 5 लाख प्रतिकर के रूप में दिलाए जाएं। न्यायालय की संस्तुति के लिए निर्णय की एक प्रति जिला विधिक सेवा प्राधिकरण को देने के लिए कहा गया। विशेष न्यायाधीश पॉक्सो एक्ट परवेज अख्तर ने ताजगंज के रहने वाले राम शर्मा को दोषी पाए जाने पर आजीवन कारावास और एक लाख पैंसठ हजार रुपए जुर्माने की सजा सुनाई है। वहीं सैया के रहने वाले रविंद्र पिप्पल उर्फ मोटा को 20 वर्ष कैद और एक लाख पंद्रह हजार रुपए से दंडित किया है। Sea News के लिए उमेश शर्मा की रिपोर्ट।